अले इवरीवन विल्कम टी सरोज मिशा यूटीब चैनल में डिप चैनल पर आपसे भी का बहुत-बहुत स्वागत है डी ट्रिपल एस्वी की ओफिशल वेबसाइट पर इंपॉर्टेंट दो अलग-अलग नोटिस जारी किये गया है तो डिफ्रेंट नोटिसेज मोस्ट अर इंपॉर्टेंट अपडेट है डी ट्रिपल एस्वी की ओफिशल वेबसाइट डेरी सबॉर्डिनेट सर्विसेज सेलेक्शन बोर्ड और इसमें तीन सेक्शन होते हैं जहां पर आपको कुछ नया देखने को मिलता है सबसे पहले यह सेक्शन होती है कोई लिंक अगर जारी है इसको चेक करते हैं और एक और है वो भी उसकी भी आप वेट करें देख लें हो सकता है वह आपके काम की हो तो पहले जो अपडेट है वह 22nd September 2022 की डेट से नोटिफिकेशन ऑफ ओनलाइन एक्जामिनेशन फॉर दे वेरियस पोस्ट कोड ऑफ वेरियस देपार्टमेंट स्केडियूल ऑन 31st October, 3rd November, 4th November and 21st November तो ऐसा समझ आ रहा है कि ओनलाइन एक्जामिनेशन की डेट रिलीस कर दी गई है 31 अक्टूबर, 3 नोवेंबर, 4 नोवें पोस्ट कोड पांच बटा बाइस का एक्जाम है डेली ट्रांस्पोर्ट कॉर्पोरेशन डेपार्टमेंट का नाम है इसका एक्जाम रहेगा 31st October, 2022 31 October, 2022 को शिफ्ट 1, 2 & 3 में आपके एडमिट कार्ड में Shift में टाइम लिखा रहेगा दमिट कार्ड में आप चेक कर सकेंगे टाइम इसके बाद PGT Sanskrit Female के एक्जाμ की डेट है PGT उर्दू Male Candidates के लिए एक्जाम की डेट है 3rd November 2022 को shift 1 and shift 2 में time exact अगर आपको exam की देखनी हो तो आप admit card में check करेंगे इसके बाद manager IT daily transport corporation department का नाम है post code है 9 oblique 22 922 और advertisement number है 622 4 November 4th November 2022 Friday के दिन exam है एक ही shift है shift 1 इसके बाद PGT music male candidates 22 oblique 22 advertisement number 722 PGT computer science male के लिए 29 oblique 22 post code है PGT computer science female के लिए 30 oblique 22 post code है directorate of education department का नाम है 21 November 2022 Monday सोमवार को exam है तो इतने सारे post की जो है exam की date आ गई आप note down कर ले name of exam center and date of examination and timing shall be mentioned in the e-admit card तो e-admit card में exam की date, date of exam और timing आपके mention किये रहेंगे इसके बाद candidates are advised to visit website of board and OARS portal regularly for further information admit cards will be given shortly on the e-admit cards will be given तो अभी admit card नहीं आएं e-admit card shortly आएंगे आप website check करते रहें regularly अगर आपके date आ गई है exam की तो regularly आप कम से कम दो दिन पर या एक दिन पर evening में या किसी वक्त जाकर website check कर लेंगे आपके date से release हुई है यह है display of draft answer keys for online computer based examination for various exam तो यह समझ आ रहा है कि draft answer keys आए है online computer based exam हो चुके है कौन से post के लिए वो चेक कर लेते हैं draft answer keys आए है name of post है पटवारी post code है 48-21 exam हुए थे आपके 20 अगस्त को 21 अगस्त को 17 सिप्टेंबर और 18 सिप्टेंबर को पटवारी name of the post, post code 48-21 28 अगस्त, 21 अगस्त, 17 सिप्टेंबर और 18 सिप्टेंबर को exam हो गए थे पटवारी post के लिए उनके draft answer keys आ चुके है, display हो चुके है candidates who had appeared in the exam for the above set post on the set dates may view the draft answer key and file objection तो अगर आप appear हुए थे तो अब आप draft answer key भी देख सकते हैं और साथी साथ अगर कोई objection मतलब कुछ आपको गलत लग रहा है तो वो भी आप file कर सकते हैं लिंक जारी कर दी गई है, लिंक available रहेगी 22 सितंबर 2022 से लेके 26 सितंबर 2022 तक तो draft answer key देखने की और फाइल objection फाइल करने दोनों की date 22nd September से लेके 26th September तक लिंक जारी की गई है, कहां पर लिंक है वो भी चेक कर लेते हैं यह official website है, तो सबसे पहले official website में notice कहां पर है, सबसे पहले what's new में आपको आना है notification of online exam for the various post code of various department schedule on 31st October, 3rd November, 4th November and 21st November और दूसरा display of draft answer key of online examination for post code 48-21 तो what's new में ही दोनों update आई हुई है important वो आपको पहले चेक कर लेना है और यह जो draft answer की आई है और इसके लिए file objection यह आप कर सकते हैं यहां पर देखें, यह third वाली objection management link for the post of patwari 48-21 एक पर इसे click करके देखते हैं जो objection file करने वाली है वो इस तरीके से open हो रही है इसमें आप जाके candidate login के लिए आपने जो application number वगरे यूज किया था आपका होगा और date of birth एंटर करके अभी आप answer की देखें और इससे objection भी file कर ले सकते हैं तो अभी आप description box में जाकर check कर सकते हैं आपको तीन लिंक में available करा दे रही हूं separate link जिनको की display of draft answer की जो notice है वो चेक करनी है पटवारी वाली post के लिए उनके लिए एक link में दे देती हूं दूसरी जो अभी exam की आगई date उसके लिए एक separate link है वो में दे देती हूं और तीसरी applicant login यह भी लिंक में आपको अपको अब इसी वीडियो के description box में provide कर देती हूं description box को नीचे तक scroll down करके check कर लें रहे कि बात नहीं जो recruitment और आनी है जैसे कि TGT के कही सारे post नहीं आया है उनके लिए भी तो आप regular basis पे अब चेक कर सकते हैं official website dssb की otherwise मैं YouTube चैनल पर वीडियो बनाकर आप तक update पहुचाती रहोंगे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अपने friends and relatives के साथ share करें latest job updates के लिए इस तरीके की updates कहीं से भी नई recruitment की update आती है उन सब की update के लिए चैनल को share like करते रहें subscribe भी करके रखें अभी नवादे विद्याले की correction की date आई थी तो नवादे विद्याले की correction की update उवे और वगई तो अब most expected की exam के date भी नवधे विद्याले के आइंगे जिन्होंने form fill up किया थे वो मेरे वीडियो देखते रहें साथी साथ नवोदे विद्याले की वेबसाइट और केंद्री विद्याले से अभी कुछ नहीं आया जैसे कोई अपडेट आएगी आप तक ज़रूर पहुंचेगी बेस्ट विश्यस थैंक यू वेरी मच